Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, AYUSH counseling second round के लिए अभी registration स्टार्ट है और choice filling भी हो रहा है। इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि इसका शेड्यूल क्या है, इसके बारे में चॉइस फिल करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और इनके आगे जो दो राउंड होने हैं, second राउंड के रूल्स क्या हैं, mop up राउंड के रूल्स क्या हैं और stray vacancy rounds के रूल्स क्या हैं। क्योंकि इस बार जो ऑल इंडिया में फोर्थ राउंड हो रहा है, थर्ड राउंड ऑल इंडिया का हो रहा है, तो इसके लिए क्या रूल्स हैं। इसमें कुछ रूल्स हैं वो mbbs bds counseling की तरह ही हैं और कुछ रूल्स इसमें mbbs bds counseling से कुछ हटके हैं। तो ये रूल्स वगैरह के बारे में भी हम बात करेंगे, second राउंड के, mop up राउंड के और stray vacancy round के रूल्स के बारे में भी। तो सबसे पहले हम यहाँ शेड्यूल के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो second राउंड के जो registration होने हैं उनकी लास्ट डेट second मार्च 22 है, choice filling की यही डेट है। थर्ड मार्च को प्रोसेसिंग होगा, थर्ड और फोर्थ मार्च को, फिफ्थ मार्च को रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा। सिक्स से फोर्टीन मार्च 22 तक ज्वाइनिंग रहेगी। ऐसे ही थर्ड राउंड और mop up राउंड का एटीन्थ मार्च 22 से registration स्टार्ट हो जाएगा। 23 मार्च 22 इसकी registration की लास्ट डेट रहेगी, choice filling की लास्ट डेट रहेगी। 26 को रिजल्ट आ जाएगा, जो रिपोर्टिंग रहेगी 27 से लेके फोर्थ अप्रैल 22 तक रहेगी। उसके बाद आगे शेड्यूल रहेगा stray vacancy round का। तो इसमें ये तो शेड्यूल था इसका, first round कंप्लीट हो चुका है, second राउंड और mop up राउंड का। अब हम बात करते हैं इसमें choice filling के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना थी। choice filling के लिए आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल हैं। एक तो seat मैट्रिक्स आ चुका है, कौन सी कॉलेज में कितनी सीटें वैकेंट हैं। दूसरा ऑप्शन यह है कि first round का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है तो आपके पास में रिजल्ट है। तो इन दोनों की हेल्प लेके आप second राउंड की चॉइस फिल अच्छी तरह से करें, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी सीटें वैकेंट रहती हैं, आपको डिजायर्ड कॉलेज मिलने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रहती है। तो इसमें आप अपने डिजायर्ड कॉलेज ले सकते हैं अच्छी चॉइस फिल करके। इसके बाद आपको चॉइस फिल करना है, वो टॉप से लोएस्ट के क्रम में करना है ताकि आपको अच्छी कॉलेज मिल सके, चाहे आपके मार्क्स कितने भी हो। आपको तो अभी पता नहीं है ना कि आपको कौन सी कॉलेज मिलने वाली है, तो आपको जो चॉइस फिल करनी है टॉप से लोएस्ट के क्रम में ही करनी है। दूसरी चीज़, आपको फिर अपने डिस्टेंस का ख्याल रखना है। अगर आपके स्टेट में आपको अच्छी कॉलेज मिल रही है तो पहले उसको ज्वाइन करना चाहिए। आपके स्टेट में अच्छी कॉलेज नहीं मिल रही है तो फिर आप अच्छी कॉलेज दूसरे स्टेट के लिए प्रेफर कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा जो मैटर होता है वो fees का होता है। आप एक बार चॉइस फिल करने से पहले fees का ध्यान रख लें, कौन सी कॉलेज की कितनी fees है, उतनी fees क्या आप अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ private के लिए डीम्ड यूनिवर्सिटियाँ भी होती हैं और इसमें कुछ एडेड कॉलेज भी होती हैं जो government अंडरटेकिंग कॉलेज होती हैं, वो भी कॉलेज हैं। तो एक बार आप fees का पूरा देख लें, उसके बाद आप चॉइस फिल करें। तो इन इन बातों का आपने ध्यान रखना है चॉइस फिल करते समय ताकि आपको अच्छा कॉलेज मिल सके। अब बात करेंगे हम यहाँ रूल्स क्या हैं। तो first round कंप्लीट हो चुका है, आपको पता है कि first round free exit round है। इसमें जिस कैंडिडेट को seat मिली ज्वाइन किया ठीक है, नहीं किया तो भी कोई नुकसान नहीं है। अभी second राउंड की चॉइस फिल हो रही है, आपने इन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि second राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है, second राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है उसको अपग्रेड करवाना चाहते हैं तो वो नेक्स्ट राउंड के लिए इसको अपग्रेड करवा सकते हैं। mop up राउंड के लिए वो अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं अलॉटेड, अलॉटेड कॉलेज में। इसके बाद उनको जो कॉलेज अलॉट हुई है उसमें अगर वो रिपोर्ट करते हैं तो एग्जिट करना चाहते हैं तो भी वो एग्जिट कर सकते हैं। उस कॉलेज में अगर ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो एग्जिट कर सकते हैं। वो थर्ड राउंड में फ्रेश चॉइस फिल करके कॉलेज ले सकते हैं। ये एक तो ये कंडीशन है। कंडीशन दोबारा बता देता हूं, अगर किसी कैंडिडेट को second राउंड में seat अलॉट हो जाती है, वो उस पे ज्वाइन नहीं करना चाहता है तो उसको कोई नुकसान नहीं है, यानी कि उसकी जो सिक्योरिटी मनी है वो भी फॉरफिट नहीं होगी और वो आगे के राउंड के लिए भी एलिजिबल रहेंगे। थर्ड राउंड में फ्रेश registration करके seat ले सकते हैं। इसके बाद में जिन कैंडिडेट ने ज्वाइन कर लिया second राउंड में, जिन कैंडिडेट ने second राउंड में ज्वाइन कर लिया वो उस seat को छोड़ना चाहते हैं तो mop up राउंड के तीन दिन पहले वो उस seat को छोड़ सकते हैं, तो वो आगे के राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे, आगे के लिए एलिजिबल रहेंगे वो। तो ये कंडीशन है second राउंड की। अब मैं आपको थर्ड राउंड की सिचुएशन बता देता हूं। थर्ड राउंड है जिसमें जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई है उनको ज्वाइन करना जरूरी होता है। अगर वो इसमें ज्वाइन नहीं करते हैं, इस seat को अगर ज्वाइन नहीं करते हैं तो जो उनकी सिक्योरिटी मनी है वो फॉरफिटेड हो जाएगी और वो आगे के राउंड के लिए भी एलिजिबल नहीं रहेंगे। अगर वो रिपोर्ट नहीं करते हैं और रिजाइन कर देते हैं तो सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो ही जाएगी, लेकिन वो आगे के राउंड के लिए भी एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो इसमें कोई एग्जिट का ऑप्शन नहीं है। इसके बाद में stray vacancy round होगा। stray vacancy round में दोबारा से चॉइस फिल नहीं होती हैं। जो mop up राउंड में चॉइसें होती हैं वही stray vacancy round में चॉइसें कंसीडर की जाती हैं और न ही इसमें कोई फ्रेश registration होता है। डिम्ड की कंडीशन में डिम्ड को ट्रांसफर कर दी जाती है। stray vacancy round deemed द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाता है एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए। जो अभी stray vacancy round होना है वो all India quota, all India government aided quota, national institute, central university सभी के लिए ये कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये कंडीशन थी राउंड्स के लिए और जो मैंने आपको बता दी है। बाकी ये कंडीशन आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगी। डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर counseling स्कीम में आपको ये सारी कंडीशन मिल जाएंगी, वहाँ से आप इसको समझ सकते हैं। जो कंडीशनें थी मैंने आपको बता दी हैं। फिर भी कोई अपडेट मिलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। चॉइस फिल बड़े ही ध्यान से करना है, क्योंकि एमसीसी का जो रूल्स रेगुलेशन है वो थोड़े से हटके डबल ए ट्रिपल सी के थोड़े से हट करके हैं, उसमें कुछ थोड़ा बहुत चेंजिंग है second राउंड और थर्ड राउंड के लिए, तो वो आपने ध्यान में रखने रख करके ये counseling करवानी है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।